कहाँ से भैया? यूट्यूब यूपी char Dham Yatra पैदल कर रहे हैं ना? चलो, तो यहाँ से हम लोग Yamunotri की चढ़ाई कर रहे हैं पैदल, आप लोग देख सकते हैं। और पैदल जाने का रीज़न ये है कि यहाँ पे जाम लग चुका है। जाम लगने का वजह ये है कि अभी यहाँ पे मुख्यमंत्री जी आए हुए हैं। यहाँ का व्यू देख सकते हैं आप लोग। ये जो दोस्तों व्हाइट पर्वत आप लोग देख रहे होंगे, कितना भव्य लग रहा है दोस्तों, देखिए कितना सुंदर लग रहा है, वाह। नमस्कार दोस्तों, उत्तराखंड के चार धामों में से प्रथम Dham Yamunotri में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। जैसा कि अभी हम लोग हैं जंकी चट्टी में मौजूद हैं और आज जो कि हमारा चढ़ाई होने वाला है वो 6 किलोमीटर का चढ़ाई होने वाला है Yamunotri के लिए। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, अभी हम लोग जानकी चट्टी में हैं और यहाँ पे बहुत सारे गाड़ी का पार्किंग वगैरह भी होता है, काफ़ी सारे लोग स्टे भी करते हैं यहाँ पे। और हम लोग जो कि यहाँ से पैदल यात्रा करेंगे। जैसा कि गाड़ी वगैरह जो कि यहीं पे पार्क होता है, यहाँ से आगे आप लोग नहीं जा सकते हैं। और थोड़ा आगे तक एक और पार्किंग वगैरह है तो वहाँ पे भी गाड़ी लगता है। वैसे आप लोगों को कुछ लाठी वगैरह, सामान वगैरह या कुछ लेना है, कपड़ा वगैरह लेना है तो यहाँ से ले सकते हैं। और वैसे मैं आप लोगों को बता दूँ, Yamunotri जो मंदिर है वो यहाँ से जानकी चट्टी से 6 किलोमीटर की दूरी पे है। और देख सकते हैं ये जो रास्ता है, यहाँ पे होटल वगैरह भी है, आप लोग स्टे कर सकते हैं। और ये हम लोग का पहला चढ़ाई है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं Yamunotri 6 किलोमीटर। यहाँ पे जूता वगैरह क्या क्या मिलता है देख सकते हैं, स्वेटर वगैरह भी मिल रहा है। ये सब जानकी चट्टी में मौजूद है। यहाँ पे देखिए मिल रहा है, क्या चाहिए भैया?
बुरास का जूस,
बुरास का जूस मिल रहा है। जय।
भारत माता की।
कितना चार्ज लगता है पालकी का पर पर्सन? पर पर्सन कितना चार्ज लगता है एक आदमी का ऊपर ले जाने का?
कहाँ ऊपर?
ऊपर ले जाने का चार्ज कितना लेते हैं?
अच्छा, ऊपर 9,000 रुपये
9000 ले जाने और लाने दोनों का।
दोनों का।
चलिए, जैसा कि आप लोग पालकी से जाना चाहते हैं तो 9000 रुपया लगता है, देख लिया आप लोगों ने। चलिए घोड़ा का प्राइस आपको हम पूछ के बताते हैं कितना है। तो जैसा कि यहाँ से अगर जाना आना चाहता है कोई बुजुर्ग व्यक्ति जिसको चलने में प्रॉब्लम है, तो कितना चार्ज है घोड़ा का? 2500 जाने और आने दोनों का। और सिर्फ जाना चाहेगा वो 2000,
ना, एक तरफ आना जाना है 2500 रुपये।
2500, और सिर्फ जाने का 1500 रुपये।
हाँ, जाना जाना होगा तो 1500 रुपये।
चलिए ठीक है, वहाँ से स्टार्ट करेंगे खरसाली पुल से और 5 किलोमीटर है ना।
वन साइड मार्ग है।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, जय माता दी। देख सकते हैं यहाँ से Yamunotri की पैदल मार्ग शुरू होता है, ये रास्ता है, देख सकते हैं आप लोग। क्या हुआ, क्या हुआ इनको?
मैं घोड़े नहीं मिल रहे सर। अब तो ये कह रहे हैं कि मैं कहा भाई इनको चाहिए 3 घोड़े, मेरे पास एक ही घोड़ा, तो मैंने कहा उतर जाओ।
घोड़े नहीं मिले? हाँ तो दो एडजस्ट करवा दो। तो यहाँ पे घोड़े की प्रॉब्लम है, देखिए कम मिल रहा है घोड़ा इनको। चलिए ऊपर चलते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं अंकल ट्रैकिंग कर रहे हैं इतना उम्र में भी, तो भाई इनके हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी। और फाइनली एक छोटी सी चढ़ाई हम लोगों की कंप्लीट हो चुकी है।
धीरे धीरे यात्रा करें और प्रकृति की सुंदरता का आनंद जरूर ले। यहाँ पे देख सकते हैं जो जो घोड़ा ले जा रहे हैं सबका वेरिफिकेशन हो रहा है यहाँ पे। भाई हम लोग तो ये रास्ता सेलेक्ट करेंगे। जितने भी पालकी है देख सकते हैं आप लोग, ये टैक्स पे करने के बाद ही ऊपर जाता है, सबका टैक्स लगता है। कितना टैक्स लगता है आप लोग को ऊपर ऊपर चार्ज कितना लेते हो पर पर्सन एक आदमी को ले जाने का? 8,000। यहाँ से 8,000। ये कौन जगह है?
मेरे को उतना है।
नहीं, कहाँ से हो आप? कहाँ से? नेपाल। तो ये देख सकते हैं भैया नेपाल से हैं। ये है प्राकृतिक सुंदरता, देख सकते हैं आप लोग, देखिए। और ये है Yamunotri का रास्ता जिससे लोग जा रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। और ऊपर देखिए पहाड़ गिरने का डर है, तो कृपया सतर्कता से चले। यहाँ से हम लोग को Yamunotri Dham का जो कि सफ़र है वो 4.5 किलोमीटर का और बच चुका है। तो चलिए देखते हैं इस 4.5 किलोमीटर के डिस्टेंस कवर करने में हमें कितना समय लगता है और रास्ते में क्या क्या सुंदरता देखने को मिलती है। Char Dham Yatra के लिए रजिस्ट्रेशन को वेरीफाई करवा सकते हैं आप लोग, देख सकते हैं ये काउंटर बना हुआ जो कि मुफ्त है। और यहाँ से होता है एक और चढ़ाई, कृपया आराम करते हुए धीरे धीरे चले, सांस नहीं फूलेगा। तो चलिए चलते हैं ऊपर। यहाँ पे रास्ते में भंडारा वगैरह चल रहा है, देख सकते हैं Yamunotri के रास्ते में। और तो ये चना मिल रहा है और ये हलवा मिल रहा है, दोनों चाय भी मिल रहा है, सब फ्री है ना। तो यहाँ पे सब फ्री सेवा है, आप लोग देख सकते हैं। चाय भंडारा सब कुछ हो रहा है यहाँ पे, देख सकते हैं। माँ Yamunotri Dham यहाँ से 3.5 किलोमीटर की दूरी पे है। तो 2.5 किलोमीटर हम लोग पार करके आ चुके हैं और यहाँ से 3.5 किलोमीटर और बच चुका है, देख सकते हैं। कठिन चढ़ाई आ चुकी है हम लोगों के बीच, देख सकते हैं। हाँ, कहाँ से बउआ? उज्जैन से हो? नाम क्या है? शिक्षा पाल। कैसा लग रहा है यहाँ आने में? आज दर्शन कर लोगी ना? चलो ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, पहाड़ का जो शेप बना हुआ है कुछ इस प्रकार का, मतलब कितना सुंदर लग रहा है। और प्रकृति दोस्तों सच में यही प्रकृति होती है। और हम लोग थक भी चुके हैं और देख सकते हैं बारिश वगैरह होता है तो यहाँ पे आप खड़ा होइएगा तो भीजिएगा भी नहीं, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं पहाड़ का आकार किस प्रकार का है। और हम लोगों को इस पुल पे चढ़ना है अभी, इस पुल पे चढ़ते हुए, और देखिए कहाँ इतना ऊंचा चढ़ाई अभी चढ़ना है दोस्तों, सबसे टॉप पे जाना है अभी इस पहाड़ के सबसे टॉप पे जाना है।
सो FINALLY guys हम लोग 5 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करने के बाद आ चुके हैं ऊपर और यहाँ से 1 किलोमीटर की और दूरी है Yamunotri के लिए। और यहाँ पे है भैरव बाबा का मंदिर, आप लोग देख सकते हैं। ये भैरव बाबा का मंदिर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ प्रसाद मिल रहा है, आप लोग देख सकते हैं। हम लोग यहाँ से शुरू करेंगे और ये देखिए zig zag zig zag zig zag करते करते अभी हम लोगों को जाना है और ऊपर। बताइए भाई, हम तो सुने थे लेकिन सच में यार Yamunotri की जो कि चढ़ाई है वो बहुत ही कठिन है। देख सकते हैं यहाँ पे जो अभी हम लोग आ चुके हैं ये है घोड़ा पड़ाव। जो भी लोग घोड़ा से खच्चर से आते हैं वो यहीं पे रुक सकते हैं, वो यहीं पे मतलब रुक जाते हैं और यहाँ से फिर उनका यात्रा जो कि पैदल शुरुआत होता है। ये आप लोग देख सकते हैं, वो जो देख रहे हैं वही है Yamunotri Dham. और यहाँ पे देख सकते हैं एक तीव्र ढाल है नीचे की ओर। तो चलिए चलते हैं इस ढाल से होते हुए मंदिर के क्षेत्र परिसर क्षेत्र के पास। Yamunotri Dham में आपका स्वागत है दोस्तों। सकते हैं पहला दिन है, यात्रा का पहला दिन है और भीड़ देख सकते हैं कितना ज़्यादा है लोगों का भीड़। 15 से 20 मिनट से अभी भीड़ में फंसे हुए हैं। देख सकते हैं Yamunotri Dham में आज कितना ज़्यादा भीड़ है श्रद्धालुओं का जो दर्शन करने के लिए आए हैं। और आज जो है कि पहला मतलब 22 अप्रैल है और आज के ही दिन कपाट खुला है। और देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे लोग हैं। यहाँ पे देखिए। ओके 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 अंकल, कहाँ से हो अंकल? नागपुर महाराष्ट्र से आए हैं अंकल जी। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे श्रद्धालु हैं।
हम नासिक महाराष्ट्र।
और ये नासिक से आए हैं अंकल जी। आप कहाँ से हैं? कहाँ से? और नेपाल से आए हैं। उसी तरह से देख सकते हैं काफ़ी सारे लोग हैं और ये बिहार से काफ़ी सारे लोग हैं। देखिए भाई कैसे कैसे हम लोग यात्रा कर रहे हैं हम ही समझ रहे हैं। इतना ज़्यादा भीड़ का सामना करना पड़ रहा है यहाँ पे। तो गाइस जैसा कि दर्शन करने से पहले नहाना बहुत ज़रूरी होता है और यहाँ पे जो कि गर्म कुंड बना हुआ है, तो हम लोग अभी गर्म कुंड के अंदर जाएंगे, स्नान करेंगे। सकते हैं आप लोग यहाँ पे गर्म कुंड बना हुआ, तो अभी चलिए हम लोग इसी के अंदर अभी जाएंगे, स्नान करेंगे। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं हम लोग नहा के रेडी हो चुके हैं कुंड में और अब चलिए दर्शन के लिए प्रस्थान करते हैं। वैसे दर्शन का लाइन जो कि चेंज कर दिया गया था, पहले ये लाइन था लेकिन अब जो है कि आगे से लाइन को कर दिया गया है। तो चलिए चलते हैं आगे की तरफ से हम लोग। तो गाइस देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं माँ यमुना का मंदिर का जो कि ये मेन परिसर, यही है मेन गेट देख सकते हैं। और चलिए अंदर चलते हैं, वीडियो अगर अलाउ होगा तो वीडियो जरूर बनाएंगे अंदर में।
आ जाओ। जैसा कि दर्शन हो चुके हैं और बहुत ही अच्छा दोस्तों फील हुआ यहाँ आने में। वैसे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ठंड है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं हमारे पीछे मंदिर है माँ यमुना का, और हम लोग फाइनली दर्शन कर लिए हैं। चलिए थोड़ा सा चलिए बारीकी का इधर उधर का सीन दिखाते हैं क्या है। और जैसा कि गाइस देख सकते हैं यहाँ पे जो है कि Yamunotri Dham में फ्री भंडारा भी है, जहाँ पे काफ़ी सारे लोग देख सकते हैं इस हॉल में वेट कर रहे हैं प्रसाद के आने का, और यहाँ पे प्रसाद मिल रहा है क्या। और यहाँ पे भंडारा करने वाले ये हुए। नाम हुआ सर आपका? राम शरण दास। और कुछ बताइए यहाँ के बारे में।
यहाँ के बारे में भैया सब कुछ बढ़िया है, बहुत अच्छा लगता है।
सब कुछ अच्छा है।
<laughs> सब कुछ बढ़िया, शांति प्रिय, सब कुछ बढ़िया।
आप 35 साल से भंडारा करवा रहे हैं। चलिए भगवान आपको ऐसे ही देते रहे। जैसा कि आप लोगों ने देखा 35 साल से यहाँ भंडारा होता है, तो समझ सकते हैं। चलिए आप चलते हैं, जूता वगैरह पहन लिए हैं, निकलते हैं बाहर। कि यहाँ से हम लोग पुनः जाएंगे बारकोट, वहीं पे स्टे करेंगे और उसके बाद वहाँ से निकलेंगे उत्तरकाशी। बस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।